Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं Suji ka halwa. बिल्कुल सही माप से किस तरह से Suji ka halwa बनाया जाता है आज मैं आपको बताने वाली हूँ। आप इसे प्रसाद के रूप में भी बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनता है। चलिए फिर देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसे अपने घर पर आसानी से किस तरह से बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, ये मैंने तीन चीज़ें ली हैं जिससे हम Suji ka halwa बनाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, मैंने लिया है एक कटोरी घी, देसी घी। तो नाप बिल्कुल एक जैसा ही होना चाहिए। तो एक कटोरी मैंने देसी घी ली है, तो एक कटोरी ही सूजी लेंगे और एक कटोरी ही लेंगे हम चीनी। बाकी चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन ये बिल्कुल परफेक्ट है। तो अब साथ में हमें और कौन-कौन सी चीज़ें चाहिए वो भी देख लेते हैं। तो वन फोर्थ कप के करीब मैं ले रही हूँ दूध। दूध गर्म दूध है, इसमें हम डालेंगे चुटकी, एक चुटकी केसर के धागे, तो डाल देते हैं। लीजिए, डाल दिए। तो इससे बहुत ही बढ़िया कलर आएगा। जब तक हमारा halwa बनेगा तब तक ये बहुत ही बढ़िया कलर दूध में छोड़ देगा। तो मिक्स कर देते हैं एक बार। तो लीजिए, मिक्स कर दिया मैंने। और साथ में हमें चाहिए कुछ ड्राई फ्रूट्स। ये ऑप्शनल है, अगर डालना चाहें तो डालिए, अदरवाइज़ स्किप कर सकते हैं। तो मैं बादाम और काजू का इस्तेमाल कर रही हूँ। और तीन कटोरी हमें चाहिए पानी। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसे किस तरह से बनाएंगे। तो फ्लेम ऑन करके मैंने रख दी है कढ़ाई। अब डालते हैं इसमें एक चम्मच देसी घी। उसी कटोरी में मैं से मैं ले रही हूँ ये एक चम्मच देसी घी, क्योंकि हमें थोड़े से ड्राई फ्रूट इसमें रोस्ट करने हैं। तो आप इसमें नारियल, सूखा नारियल भी ऐड कर सकते हैं, किशमिश भी ऐड कर सकते हैं या पिस्ता भी ऐड कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है। तो हल्का सा इसे रोस्ट करके निकाल लेंगे। तो लीजिए, मैंने ड्राई फ्रूट निकाल लिए हैं। अब इसी में हम बाकी का भी घी डाल देंगे। जो नट्स मैंने लिए हैं, ड्राई फ्रूट लिए हैं, बाद में मैं उसे क्रश कर लूँगी। तो अब डाल देते हैं इसमें सूजी। सूजी को मैंने हल्का सा रोस्ट करके रखा हुआ है ताकि ये ख़राब ना हो। तो अब हमें इसे भुनना है। हाई फ्लेम पर मैंने कढ़ाई को अच्छी तरह से गर्म कर दिया था और उसके बाद मैंने फ्लेम कर दी है बिल्कुल लो। और लो फ्लेम पर ही हमें सारा काम करना है फ्रेंड्स। बिल्कुल धीरे धीरे हम इस सूजी को पकाएंगे ताकि ये अंदर तक अच्छी तरह से पक जाए। अगर आप इसे हाई फ्लेम पर पकाना स्टार्ट करेंगे ना कि झटपट से halwa बन जाए, तो वो स्वाद नहीं आएगा इस इसका, क्योंकि अंदर से अगर कच्ची रह गई ना सूजी तो टेस्ट इसका बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। तो लो फ्लेम पर आप इसे आराम से पकने दीजिए, बहुत जल्दी से झटपट से पक जाती है।
तो ये देखिए, अब ये आराम से हमने इसे पकाना स्टार्ट किया है ना, तो घी अलग हो गया है, हल्का हल्का घी अलग हो गया है क्योंकि सूजी ने पकना स्टार्ट कर दिया है। तो लीजिए फ्रेंड्स, सूजी अब बहुत ही अच्छी तरह से पक चुकी है। आप कलर देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया ना। बस इससे ज़्यादा हमें इसे और रोस्ट नहीं करना, फ्राई नहीं करना। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें डाल देते हैं हमारे ड्राई फ्रूट्स कट करके जो हमने रख दिए थे। साथ में ही डाल देंगे शुगर। तो बिना चाशनी के ही हम इसे बना रहे हैं और बहुत ही टेस्टी बनता है ये halwa. तो मिक्स करते हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो एक एक कटोरी मैंने तीनों चीज़ें ली हैं ना, तो पानी हम लेंगे तीन कटोरी। तो एक कटोरी में डाल रही हूँ इसे और हल्का सा चला देते हैं। तो ये दूसरी कटोरी और ये गई तीसरी कटोरी। तीनों कटोरी हमने पानी इसमें ऐड कर दिया है। अब फ्लेम अभी भी लो है, लो फ्लेम पर ही हमें इसे अच्छी तरह से पकाना है। तो सूजी अंदर तक फूलनी चाहिए क्योंकि हमने इसे रोस्ट तो बहुत अच्छी तरह से कर लिया है घी में, लेकिन अब ये पकनी भी चाहिए। तो इसे आराम से पकाएंगे। तो पानी बहुत जल्दी ये एब्जॉर्ब कर लेती है, ऐसी बात नहीं है कि इसमें समय लगेगा। लीजिए, कुछ ही सेकंड में ये बहुत अच्छी तरह से फूल गई है। तो अब हम डालते हैं इसमें हमारा केसर वाला दूध। तो इससे कलर आएगा बहुत ही बढ़िया। तो ये बाकी का केसर बचा है, इसे भी निकाल देते हैं क्योंकि इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है हलवे में। तो आप इसे माता को भोग लगाने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त ये halwa बनता है, तो आप बना सकते हैं अष्टमी में, नवमी में भोग लगाकर आप खुद खाइएगा। ये देखिए कितना ज़बरदस्त कलर आ गया ना, और पानी भी इसमें से बिल्कुल ड्राई हो चुका है। अब इसमें से थोड़ा सा घी अलग हो जाए तो एक दो मिनट के लिए मैं इसे और पकाऊंगी। तो ये देखिए साइड से घी सेपरेट हो गया ना, तो halwa हमारा बिल्कुल तैयार है। बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आ रही है। तो अब डालते हैं इसे प्लेट में। मैं नज़दीक से आपको दिखाती हूँ कि इसका टेक्सचर किस तरह का है। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। ये देखिए, देख रहे हैं ना कितना ज़बरदस्त हमारा halwa बना है। तो बस आप इसी तरह से बनाइए और इन्जॉय कीजिए। तो दोस्तों फिर मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।